मध्ध प्रदेश में सिच्छोकों की कमी से जूज रहे विद्यालियों के लिए एक बड़ी ख़बर सामने आई है आपको बतादे कि आने वाले एक अगस्ते से लेकर दस अगस्ते तक खाली पड़े विद्यालियों में सिच्छोकों के ट्रांसपर किये जाएंगे इसे लेकर मध्यपदेश स्कूल सिच्चा विभागने आधेश चारी कर दिया है आपको बता दे की सरकारी श्कूल के प्राथमिक सहायक और प्रयोग साला सिच्चकों का ट्रांसफर कीया जाएगा कहा जा रहा है कि कुछ सहरों में सिच्छुकों की संख्या जादा है जिसको देखते हुए तबादला नीद की तहत इनका ट्रांसपर किया जाएगा